गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि इंटर का scholarship आवेदन स्टार्ट हो चुका है और आप लोगों को इसमें क्या-क्या लगने वाला है और आप लोगों को कितना का पेमेंट उठेगा और आप लोगों को इसका आवेदन किस टाइप से भरना पड़ेगा और आपको कितना अमाउंट आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम आप लोगों को दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप लोगों को इसका आवेदन करना है और आप लोगों को कितना का पेमेंट मिलेगा और आपको क्या-क्या इसमें रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट का। तो चलिए कर लेते हैं कि आप लोगों को कितना का अमाउंट मिलने वाला है। तो पहले क्या था कि पहले इंटर पास करके अगर कोई भी आवेदन करते थे तो आप लोगों को वहाँ पे पंद्रह हज़ार का अमाउंट मिलता था, जो कि प्रोत्साहन राशि होता था, जिसे आप scholarship कहते हैं। लेकिन अभी उस अमाउंट को बढ़ा करके पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार कर दिया गया है। अगर आप लोग कोई भी इसमें आवेदन करते हैं, जो भी लड़कियां इसमें आवेदन करते हैं, उनको आप लोगों को पच्चीस हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। पच्चीस हज़ार लेने के लिए आप लोगों को डॉक्यूमेंट का जो ज़रूरत पड़ेगा वो आप लोगों को आधार कार्ड और आधार सीडिंग एक बैंक अकाउंट, जो आप किसी भी बैंक अकाउंट में अगर आपका जैसे किसी भी बैंक मेन ब्रांच या सेकेंडरी ब्रांच जो सीएसपी होते हैं उसमें अगर आप लोगों का अकाउंट है तो आप लोगों का आधार कार्ड से लिंक अकाउंट होना चाहिए। साथ ही आप लोगों को मार्कशीट होना चाहिए आपका इंटर का, और साथ ही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए। ये सभी आप लोगों को पहले तैयार कर लेना है, उनके बाद आप लोगों को scholarship के लिए आवेदन करना है। आवेदन करने के लिए अभी नया वेबसाइट जारी किया नहीं गया है। आप लोगों को हम बता दें नया वेबसाइट पे अभी काम चल रहा है। जैसे ही वेबसाइट लॉन्च हो जाता है तो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और उस पे जा कर के आप लोगों को आवेदन करना होता है। और हम आप लोगों को बता दें कि इसमें जितने भी आपको स्टूडेंट जो भर देंगे बिहार बोर्ड scholarship जो कि आप लोगों को 2022 में जो भी पास किए हैं वो जो भरेंगे, आप इसमें सिर्फ लड़कियां ही आवेदन कर सकती है और लड़कियां जो आवेदन करेंगे उनका शादी नहीं होना चाहिए। मतलब अगर शादी हो चुका है तो फिर उनको ये पैसा नहीं मिलेगा। तो हम आप लोगों को बता दें अगर आप लोग शादीशुदा हैं तो आप लोग इसे आवेदन न करें तो ही बेटर रहेगा। अगर आप लोगों का शादी नहीं हुआ है तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, तभी जा कर के आपको मिलेगा। जो मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना का जो नियम है उस नियम के अनुसार अगर किसी भी लड़की का शादी हो चुका है तो उनको ये प्रोत्साहन राशि नहीं दिया जाएगा। अगर जिस भी लड़की का जैसे शादी नहीं हुआ है और वो इंटर पास कर चुकी हैं तो वो इस पीरियड में अपना लाभ उठा सकते हैं। और आवेदन करने के लिए जैसे ही वेबसाइट आएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर।